अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel cook with kulsome. तो आज हम बनाने वाले बनाने वाले हैं बर्थडे स्पेशल रेसिपी। तो उसमें बनाएंगे हम mumbi biryani। तो फिर चले देखते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है। उसके बाद मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज लिया है, उसको अच्छे से चॉप्ड कर लिया। उसको फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो आप देख सकते हैं हमारा अनियन जो है वो फ्राई होकर रेडी है। तो इसको हम निकालेंगे अलग से बर्तन में और इसी ऑयल में जो है हम अपना पोटैटो फ्राई करेंगे। पोटैटो को अच्छे से फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस गोल्डन ब्राउन करना है इसे। तो हमने कुकर चढ़ा लिया है। तो कुकर में हमने जो अनियन का जो प्याज भून के बचा था तो उसी को डाल दिया है मैंने। आप चाहे तो अलग से ले सकते हैं। तो इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने लौंग, जीरा एक चम्मच, लौंग ले पाँच छः लौंग और एक बड़ी इलायची, चार पाँच छोटी इलायची और दालचीनी के कुछ टुकड़े और कुछ काली मिर्च और तेज़पत्ता। तो इसको थोड़ी देर के लिए हम बस भूनेंगे। उसके बाद हम फटाफट से अपना मीट ऐड कर देंगे। तो मैंने आधा किलो मीट लिया है। तो इसमें मैं दो चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दूंगी और इसको थोड़ी देर के लिए भूनूंगी ताकि इसका कच्चापन जो है वो निकल जाए। तो हमारा अदरक लहसुन भून चुका है। तो अब हम मसाले लेंगे। तो कश्मीरी लाल मिर्च है एक दो चम्मच और डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, एक चम्मच हल्दी पाउडर है, एक चम्मच जीरा पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर लिया मैंने। तो इसको भी हम अच्छे तरह से भून लेंगे ऑयल सेपरेट होने तक। तो इसको थोड़ी देर के लिए हम ढक के लो फ्लेम पे दो तीन मिनट के लिए इसको हम पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो चुका है। तो हमारे मसाले लगभग भून चुके हैं। तो इसमें थोड़ी देर और भूनेंगे हम। तो उसके लिए हमें सबसे पहले हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो मैंने दो, दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। तो टमाटर को गलने तक, सॉफ्ट होने तक हम इसको पकाएंगे ताकि टमाटर भी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसको थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं और इसको पकाएंगे। उसके बाद हम इसको देखेंगे कि कैसा बना है। तो आप देख सकते हैं हमारे ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो चुका है। तो हमारे मसाले भी भुन चुके हैं, टमाटर भी लगभग सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसको हम अभी सीटी लगाएंगे। तो उसके लिए हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ गिलास पानी ऐड करेंगे, क्योंकि हमें मीट को बिल्कुल सॉफ्ट करना है।
तो मैंने डेढ़ गिलास पानी ऐड कर लिया है तो इसको ढक देंगे और आठ से सात से आठ सीटी लगाएँगे। लो भाई, हमारी सीटी भी आ चुकी है तो इसको हम खोल के देखेंगे, लेकिन उससे पहले गैस को खुद से रिलीज़ होने देंगे। गैस हमारा रिलीज़ हो चुका है तो हम इसको ओपन करके देखेंगे कि हमारी जो मीट है वो पका कि नहीं पका है। वाह, अब देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी अच्छी आई है। तो हमारी मीट जो है बिल्कुल बन चुका है। तो अब हम इसमें दही डालना है तो उसके लिए हम दही को तैयार कर लेते हैं। तो दही को मैंने पहले से ही फेंट के रखा हुआ है। इसमें हम biryani मसाला डालेंगे। तो डेढ़ चम्मच मैंने biryani मसाला लिया है, क्योंकि हम हाफ़ किलो बना रहे हैं तो इसलिए हमने डेढ़ चम्मच लिया है। और दही मैंने चाय के कप से एक कप भर के लिया है। तो इसको हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। और धनिया पाउडर डाल, धनिया डाल दिया मैंने और साथ में आलू भी है। और कसूरी मेथी का जो है आप हो सके तो उसकी कसूरी मेथी का को, मेथी के साग जो आता है वही डालिए, अगर नहीं हो तो मेरे जैसे इस तरह से कसूरी मेथी का जो बाज़ार से मिलता है वही डालिए। तो कुछ हरी मिर्च भी डाली है मैंने दो तीन। तो इसको हम इस बर्तन में डाल लेंगे, क्योंकि हमें biryani इसी में बनाना है। कुकर में सिर्फ हमने मीट को गलाने के लिए ऐड किया था कुकर का। तो हमारी जो मीट है बिल्कुल तैयार है, लेकिन एक काम और बाकी रह गया इसमें। हमारी जो फ्राइड अनियन है वो हमने नहीं डाले है, तो उसको भी हमें डालना है। और सॉरी, नमक डालना मैं बताना भूल ही गई, क्योंकि नमक मैंने डाल दिया है, बस स्किप हो गया है वो। तो नमक आप अपने अंदाज से डाल लीजिए। तो बिल्कुल हमारी जो मीट है बिल्कुल बन के तैयार है। तो इसको हम ढक के साइड में रख देंगे और इस अब हम biryani के लिए चावल बनाएंगे। तो मैंने चावल के लिए पानी ले लिया है। तो चावल मैंने दो कप दो ग्लास लिया है। दो ग्लास अंदाजे से लेंगे तो हाफ़ किलो होंगे, टू फिफ्टी ग्राम होंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर छः से सात गिलास पानी ले लिया मैंने। तो उसमें मैं हरी मिर्ची, हरा धनिया और गरम मसाले जो मैंने बचा के रखे थे वो डाले हैं और दो तीन चम्मच मैंने ऑयल डाले हैं ताकि हमारे जो चावल है वो भी खिली खिली बने और नमक ऐड किया है और इसको हम बॉयल आने के बाद इसमें चावल डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने केवड़ा वाटर और लेमन जूस ले लिया है। तो इसको बॉयल आने देंगे, उसके बाद हम इसमें तो बॉयल आ चुका है तो इसमें हम अपना चावल ऐड कर देंगे। तो चावल को मैंने आधा घंटा पहले ही अच्छे से धो करके छान के रख दिया था। तो इसको आपको भिगोने से पहले ही आपको इसे अच्छे से मसल कर धोना है। उसके बाद आप भिगने के बाद मसल कर बिल्कुल नहीं धोएंगे, वरना ये टूट जाएगा। तो चावल में हमारा जो उबाल आ चुका है, तो चावल को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, एकदम से नहीं पकाना है, उसको एटी परसेंट तक ही पकाएंगे क्योंकि हमारा मीट बिल्कुल पका हुआ है तो हमें उतना ज़्यादा कच्चा नहीं चाहिए। तो एट्टी परसेंट तक हम इसको पका लेंगे और बाकी हम दम पे रखेंगे तो वो अच्छे से कुक हो जाएगा। तो चावल को हम अच्छे से छान लेते हैं। तो अब हम इसमें लगाएंगे लेयर। तो पहले लेयर हम लगा लेते हैं, उसके बाद हम इसमें जो है अपना अनियन डालेंगे, जो फ्राइड अनियन है, धनिया पाउडर, धनिया डाल दिया मैंने, इसमें अनियन भी डालेंगे और किशमिश लिया है मैंने, वो इस ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैंने डाला है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे। हमें ऊपर भी घी डालना है तो बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं डालेंगे, बस दो चम्मच डाला है मैंने यहाँ पर। तो और एक लेयर हम इसके ऊपर लगाएंगे। तो और एक लेयर हमारी लग चुकी है। तो इसके ऊपर भी हमें पहले की जैसे इसके ऊपर में भी हमें फ्राइड अनियन डालना है। उसके बाद धनिया डालेंगे, जो हमारे चॉप किया हुआ धनिया है तो उसको डालेंगे और उसके बाद किशमिश भी डालेंगे। कोई सा भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं आप, मैंने सिर्फ किशमिश डाला है। तो इसके ऊपर हम केवड़ा वाटर बिल्कुल नहीं डालेंगे, वो हमने चावल को पकाते वक्त डाला है। तो अब मैंने फूड कलर लिया है और इसमें हम घी डालेंगे। आप चाहे तो थोड़ा ज़्यादा भी घी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर पहले दो चम्मच डाले थे, अभी दो चम्मच चार चम्मच डाले हैं। तो इसको हम ऐसे नहीं बनाएंगे, हम तवा के ऊपर रखेंगे। तो पहले हम इसको फुल फ्लेम में पाँच मिनट तक पकाएंगे, उसके बाद हम फ्लेम को लो करके बीस मिनट तक इसको दम पे रख देंगे।
जब तक biryani बनता है तब तक हम यहाँ पर रायता बना लेते हैं। तो रायता के लिए मैंने दही ले लिया है, तो चाहे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है। तो इसमें हम डालेंगे अनियन जो छोटे छोटे करके मैंने काट लिया था, तो वो डालेंगे। उसके बाद हम इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे चम्मच। तो अब थोड़े से लाल मिर्च पाउडर डालिए ना, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे फ्राइड किए हुए थोड़ा सा अनियन डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल के हम इसको सजाएंगे। तो हमारे रायता सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो दम हम biryani देख लेते हैं। तो फिर चलिए देखते हैं। बहुत अच्छी बनी है biryani, बिल्कुल खिला खिला सा है। हम इसको सर्व करके मैं आपको बताती हूँ और टेस्ट करके भी बताऊँगी। तो ये है हमारे फाइनल लुक biryani का, जो मैंने अनियन और साथ में सलाद कुकम्बर लिया है और जो रायता है उससे सर्व करेंगे। तो हमको टेस्ट करके बताती हूँ मैं। मेरे तो अभी से मुंह में पानी आ रहा है क्योंकि मैं biryani लवर हूँ।
उम्मीद है कि आप भी इसी तरह से बनाएंगे और खा के मुझे कमेंट में ज़रूर बताएंगे कैसा लगा। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।